हाय, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आ, कैसी है मेरी वर्क प्रोफाइल, ताकि आप लोग डिसाइड कर सके वेदर आपको ज्वाइन करना है कि नहीं एआई। इसमें मैं आप लोगों को सिर्फ सीएनएस के बारे में बताऊंगा क्योंकि मैं सीएनएस में हूँ। थोड़ा बहुत एटीसी का आइडिया है तो मैं बता दूंगा। सिविल और जो आर्किटेक्चर वाले जो पार्ट हैं, जो जेईज़ हैं, उनका मेरे को ज़्यादा आइडिया नहीं है क्योंकि उनसे मिलना भी नहीं हुआ है। मैंने देखा है सिविल इलेक्ट्रिकल वाले में ज़्यादा मतलब यंग लोग तो अभी तक मैंने देखे नहीं हैं, जो पुराने लोग काम कर रहे हैं वही लोग देखे हैं। पर एटीसी में नए लोग दिखते रहते हैं और सीएनएस में भी नए लोग दिखते रहते हैं। तो सीएनएस का ही मैं बताऊंगा अच्छे से। तो जो भी गेट के थ्रू आने की सोच रहा है as a JE junior executive AAI में, तो किस टाइप का आपको काम मिलेगा करने को, वो मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ कर देता हूँ उसमें, ठीक है। एटीसी का थोड़ा बहुत आइडिया है तो वो भी बता दूंगा। सिविल और इलेक्ट्रिकल वगैरह का मैं कुछ कह नहीं सकता, मतलब एकदम ही कम आइडिया है मेरे को, ठीक है। स्टार्ट करता हूँ। सीएनएस जो पार्ट है वो है कम्युनिकेशन, नेविगेशन और सर्विलेंस। कम्युनिकेशन मतलब वार्तालाप, जो भी मतलब आ, जो भी मतलब एयर ट्रैफिक कंट्रोलर है और जो एयरक्राफ्ट में पायलट है उनके बीच का कॉन्वर्सेशन जो होता है वो ट्रांसमीटर रिसीवर्स यूज़ करते हैं वो लोग कम्युनिकेशन के। तो जो एम्पलीट्यूड कम्युनिकेशन, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन और ये डिजिटल कम्युनिकेशन वगैरह जो कम्युनिकेशन का सब्जेक्ट पढ़े हैं ना जो आप, वही समझ लीजिए वहाँ यूज़ हो रहा है, ठीक है। तो वो जो इक्विपमेंट्स यूज़ करते हैं कम्युनिकेट करने के लिए, जो ग्राउंड में इक्विपमेंट यूज़ होता है, पायलट के पास नहीं, पायलट का इक्विपमेंट हम लोग नहीं देखते हैं, पायलट के एरोप्लेन में जो लगा है वो एयरक्राफ्ट वाली कंपनी देखती है। जो हमारा एटीसी उससे बात करने के लिए इक्विपमेंट यूज़ कर रहा है कम्युनिकेशन में, वो इक्विपमेंट्स को देख रेख करने वाले लोग हम हैं। हमें भी वो यूनिट है, एक कम्युनिकेशन की एक यूनिट होती है जिसमें हम जैसे लोग अलॉट होंगे, जेईज जाएंगे, ठीक है। <coughs> और क्या बोलते हैं, उस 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 यूनिट में अलॉट होने के बाद आपको ये काम करना रहेगा, उन इक्विपमेंट्स को देखना रहेगा, ठीक है। इसके साथ ही साथ जो मुंबई में मैंने देखा है, साथ साथ ट्रांसमीटर रिसीवर तो देखेंगे ही कि कैसे ट्रांसमिट हो रहा है कि नहीं सही, किसी दूसरे फ्रिक्वेंसी पे नॉइस आ रहा है कि नहीं, वो सब कैसे ठीक करना है। कोई इशू आता है, जैसे एयरक्राफ्ट वाला बोल दिया कि भाई मेरे को सिग्नल नहीं मिल रहा है एटीसी का, ये एटीसी वाला बोल दिया कि नॉइस आ रहा है, सही से सिग्नल नहीं मिल रहा, तो आपको जा जा के रेक्टिफाई करना पड़ेगा। वो ये कम्युनिकेशन यूनिट का काम है। इसके अलावा वहाँ कम्युनिकेशन यूनिट में आपको रिकॉर्डिंग वगैरह भी चेक करनी हो सकती है। मतलब रिकॉर्डर एक होता है जो कन्वर्सेशंस रिकॉर्ड करता है। किसकी कन्वर्सेशन? एटीसी की और पायलट की, ताकि कोई कांड हो जब तो सुनते हैं, मतलब रिकॉर्डिंग्स को, ताकि कोई प्रूफ मिले, एविडेंस मिलता है उसमें।
तो रिकॉर्डिंग इसलिए की जाती है। साथ ही साथ रिकॉर्डिंग आपस में दूसरे यूनिट्स के बीच भी होती है। जैसे आप फ़ोन मिलाओगे किसी को, टेलीफोन रहता है, टेलीफोन में किसी से कोई बात हो रही है तो वो भी रिकॉर्ड होता है, ठीक है। तो जब कांड होते हैं तो ये सब चीज़ें काम आती हैं, <coughs> ठीक है। उसके अलावा ये हो गया कम्युनिकेशन का। तो रिकॉर्डिंग वगैरह चेक करना, ट्रांसमीटर रिसीवर्स वगैरह देखना, तो एक जगह पे इंस्टॉल है तो वो देखना, डिफरेंट जगहों पे इंस्टॉल है तो वो भी देखना। तो कोई भी नॉइज़ टाइप का आ रहा है या किसी और फ्रीक्वेंसी पे आ रहा है दिक्कत, तो वो सब चीज़ें वो हैंडल करते हैं। ये हुआ कम्युनिकेशन वाले पार्ट का बात, इसमें आपकी अलॉटमेंट हो सकती है। नेक्स्ट आते हैं नेविट्स बोलते हैं नेविगेशन वाला पार्ट, जिसमें मैं हूँ। तो नेविगेशन वाले में ऐसा होता है कि जो एयरक्राफ्ट होता है जब वो उतरता है रनवे पे तो वो दो इक्विपमेंट का यूज़ करता है, ठीक है। दो इक्विपमेंट जो होते हैं वो होता है एक लोकलाइज़र और एक ग्लाइड पाथ, ठीक है। ये इक्विपमेंट के नाम है, बड़े बड़े अच्छे इक्विपमेंट होते हैं, और उनके एंटीनाज वगैरह होते हैं सब। तो वो दो इक्विपमेंट का यूज़ करते हुए वो उतरता है, ठीक है। एक जो होता है सेंटर लाइन प्रोवाइड करता है, मतलब रनवे का सेंटर लाइन पे उतरेगा वो, और एक जो होता है एलिवेशन एंगल प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो समझ लीजिए आप सामने से देख रहे हैं तो सेंटर लाइन कहाँ है, रनवे की सेंटर लाइन देखे हो गया, वो कैसे मिलेगी उसको, और साथ ही साथ किस एंगल पे उसको लैंड करना है वो ग्लाइड पाथ बताता है। लोकलाइज़र जो बताता है वो सेंटर लाइन बताता है। अब बोलोगे दिखता तो है वो, लेकिन वो इक्विपमेंट पे ट्रस्ट करके उतरता है। लाइन दिख रही है वो कहीं भी हो सकती है, थोड़ी आगे पीछे हो सकती है, लेकिन जो इक्विपमेंट सेंटर लाइन बताएगा उसको एयरक्राफ्ट को, तो वो यूज़ करते हुए वो उतरता है यूजुअली, ठीक है। तो क्योंकि उस पर ज़्यादा रिलाई करता है वो, ताकि एक एयरक्राफ्ट इधर उधर ना हो रनवे के, एकदम सेंटर पे और करेक्ट एंगल पे उतरे। करेक्ट एंगल पे उतरना इसलिए है क्योंकि जर्क कम से कम लगे पैसेंजर्स को, ठीक है। और सेंटर लाइन पे उतरना है ताकि एयरक्राफ्ट यहाँ वहाँ ना हो। तो ये दो जो इन्फॉर्मेशन है एयरक्राफ्ट को कौन देता है, दो इक्विपमेंट देते हैं, एक लोकलाइज़र और एक ग्लाइड पाथ। तो ये इक्विपमेंट को देखना कि कोई दिक्कत तो नहीं कर रहा है, सही से चल रहा है कि नहीं, वो हम लोग का काम में आता है, ठीक है। ये दो इक्विपमेंट के साथ एक तीसरा इक्विपमेंट होता है डी एम ई करके, डिस्टेंस मेजरिंग इक्विपमेंट, जो एक स्लैंट डिस्टेंस देता है। एयरक्राफ्ट को रनवे से स्लैंट डिस्टेंस देगा और वो उस डिस्टेंस को मेजर करते हुए देखते हुए कि हाँ कितना दूर बाकी है, कितना दूर बाकी है करके उतरेगा वो। तो ये तीसरा इक्विपमेंट हो गया जो हम लोग देखते हैं। चौथा इक्विपमेंट एक है जो होता है D V R, Doppler very high frequency omni range करके होता है। आ, वो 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 एंगल प्रोवाइड करता है। जैसे एयरक्राफ्ट कहीं और से आ रहा है, ये यहाँ डी वी आर लगा हुआ है, तो उसको एंगल मिलेगा एक, ठीक है, कि कैसे एंगल मतलब बना के उसको रनवे की तरफ आना है, या फिर एयरक्राफ्ट जो एयरपोर्ट है वो किस एंगल पे है, कहाँ पे है, ये सारी इन्फॉर्मेशन डी वी आर देता है, ठीक है। मोटा मोटा बता रहा हूँ बस आपको। तो ये चार इक्विपमेंट होगा, ये चार इक्विपमेंट हम देखते हैं रनवे के हिसाब से। एक रनवे है अगर तो एक I L S use होगा। I L S मतलब कॉम्बिनेशन दो का, लोकलाइज़र प्लस ग्लाइड पाथ, दोनों का होना ज़रूरी है तभी उतरता है वो, ठीक है। क्या ये इक्विपमेंट नहीं रहेंगे तो चलेगा? तो भी चलेगा, वो विजुअली भी उतार सकता है, पर जनरली नहीं करते हैं ऐसा, ठीक है, क्योंकि विजिबिलिटी पे डिपेंड करता है। अगर विजिबिलिटी सही है तो उतार सकता है वो, नहीं है तो फिर नहीं उतारेगा, ठीक है। तो रनवे के हिसाब से एक रनवे पे एक I L S लगा है तो दूसरा रनवे पे दूसरा I L S लगा होगा, तो इक्विपमेंट बढ़ जाते हैं देखने के लिए हमको। ये सारे इक्विपमेंट्स पे कोई अगर फॉल्ट आता है या दिक्कत होती है या कुछ भी होता है तो हमारी जिम्मेदारी है, हमको जाके देखना पड़ेगा कोई भी फॉल्ट दिक्कत आए तो, ठीक है। इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क तो सब जगह ही समझ लीजिए, सारे यूनिट में है। तो ये दूसरा यूनिट मैंने बताया नेविगेशन। तीसरा यूनिट है सर्वेलियंस का। सर्वेलियंस मतलब रेडार, ठीक है। रडार जो होंगे प्राइमरी रेडार, सेकेंडरी रेडार जो आप लोग पढ़ते हैं ना कॉलेज में, वही है, ठीक है। अब रडार जो लगे हुए हैं, तीसरा जो यूनिट है अब वो है सर्वेलेंस का। दो बता दिए कम्युनिकेशन नेविगेशन, अब सर्वेलेंस की बारी है। सर्वेलेंस में रडार होते हैं, ठीक है। रडार प्राइमरी सेकेंडरी रडार दोनों टाइप का जो अपन पढ़ते हैं कॉलेज में वही है, है ना। जो स्टेशन पे लगा हुआ है समझ लीजिए वही आपको देखना है, ठीक है। वो सही से काम कर रहा है कि नहीं, फ्रीक्वेंसी सही पे घूम रहा है कि नहीं गोल गोल, और भी बहुत सारे पैरामीटर्स रहते हैं, वो सारे वो चेक करते हैं, हम ही लोग चेक करते हैं। मतलब मेरा तो यूनिट नेविगेशन है, जिसको अलॉट हुआ है सर्विलेंस वो सर्विलेंस में यही देखेगा। रडार दो प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों लगे हैं तो दोनों का मेंटेनेंस करेंगे, नहीं लगा होगा तो एक का ही देखे, दो नहीं है तो एक ही का देख रहे हैं, वैसा टाइप का रहता है। उसके अलावा उनका जो एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क है वो देखेंगे। तो रडार क्या होता है कि एक ही नहीं लगा रहता, तीन चार लगे रहते हैं, तो उन सब का मेंटेनेंस करना ज़रूरी होता है। मेंटेनेंस का मतलब क्या, वो सही पैरामीटर दे रहा है कि नहीं, कुछ कुछ मतलब प्रोसीजर्स रहते हैं जो करने होते हैं हमें ताकि इक्विपमेंट बराबर से चले। अगर वो प्रोसीजर्स नहीं करेंगे तो दिक्कत आएगी। तो वो वो काम करना हम ही जेईस का काम है, वो जेई मतलब जो सी एन एस में ज्वाइन हुए हैं, ठीक है। तो ये तीन मेन जो हैं यूनिट हैं जो टेक्निकल है, इनमें मैं अगर मोटा मोटा बोलूँ तो आपको कम्युनिकेशन सब्जेक्ट, एंटीना वाला जो ई एम एफ थ्योरी वाला सब्जेक्ट वो काम आ जाएगा, और तीसरा रडार वाला सब्जेक्ट, ठीक है। ये तीन सब्जेक्ट काम आएंगे आपको यहाँ ए आई में। तो <coughs> मैं जो मोस्टली काम मेरा जो इक्विपमेंट चलता है वो एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन वगैरह में ही रहता है, है ना। तो वो ही सब पे काम करता है, या डॉपलर शिफ्ट वगैरह, सर्कुलर डॉपलर शिफ्ट वगैरह, ये सब चीज़ें पढ़नी पड़ती है। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है मेरा वाला पार्ट, बाकी यूनिट का मैं बता नहीं सकता, ठीक है। इसके अलावा जो आप देखते हैं वो है सिक्योरिटी होता है। कभी बार सिक्योरिटी में वो जो सी I S F लोग चेक करते हैं ना आपका वो मेटल डोर होता है और फिर जिसमें से बैग पास होता है, वो इक्विपमेंट भी कभी कभार देखना पड़ता है हमको। ये मेजर नहीं है, पर कई कई स्टेशन में एयरपोर्ट में आप पोस्ट हो गए ना तो वहाँ पर भी क्या बोलते हैं इक्विपमेंट देखना पड़ सकता है, ठीक है, ये वाला। इसके अलावा कुछ नॉन टेक टाइप के यूनिट्स हैं, कॉम ऑप्स जैसे हो गया, जहाँ पर आपको मैसेजिंग वगैरह से रिलेटेड चीज़ें करनी होती हैं। कहीं से मैसेज आ रहा है किसी फॉरेन से तो उसको कैसे डायरेक्ट करना है दूसरे कंट्री में या अपने में कैसे फैलाना है, नोटम वगैरह लेना कैसे होता है, नोटिस टू एयर पर्सनल्स ऐसा रहता है। तो मतलब नोटम मतलब ऐसा है कि एक इन्फॉर्मेशन सबको अगर पास करनी है तो वो ऑफिस देखेगा सबको, मतलब पूरे मतलब इंडिया <laughs> में या फिर दूसरे लिंक्स में। तो ये सब नॉन टेक टाइप के वर्क हो गए थोड़े, समझ लीजिए। इसके अलावा एक और यूनिट होती है जो एच एफ आर टी कहलाती है, हाई फ्रीक्वेंसी रेडियो ट्रांसमिशन। मतलब हाई फ्रीक्वेंसी पे आप ट्रांसमिट कर रहे हैं अपनी वॉइस को एयरक्राफ्ट को। ये ए टी सी से थोड़ा अलग होता है क्योंकि यहाँ पर ओशियानिक वाला जो एरिया होता है ये हैंडल करते हैं, इसमें सी एन एस वाले ही आ, मतलब रिक्रूट होते हैं, ठीक है। ये ए टी सी जैसा ही जॉब होता है, पर जो ओशियानिक रीजन होता है ये हैंडल करते हैं एच एफ आर टी वाले। उस पर मतलब मैसेजिंग देना उसको एयरक्राफ्ट को, उससे लेके ए टी सी को देना, ए टी सी से लेके फिर उसको देना ओशियानिक रीजन पे। जो ए टी सी वाले होते हैं वो एयर एयरपोर्ट के आसपास का एरिया देखते हैं, वो है ना, अप्रोच बोलते हैं और एरिया बोलते हैं, ऐसा मतलब टावर, ऐसे रीजन्स डिफाइन है एयर स्पेस में, तो वो एरिया ए टी सी देखता है। और जब दूर हो जाते हैं ए मतलब ओशियनिक रीजन पे, वो एच एफ आर टी वाले देखते हैं। तो एच एफ आर टी वाले में भी सी एन एस वाले रिक्रूट होते हैं, ठीक है। तो ये मोटा मोटा ये सारे यूनिट्स हैं, यहाँ पर हो सकते हैं आप रिक्रूट, और किस टाइप का काम हो सकता है ये समझ रहे हैं। इसके अलावा जो है ज़रूरी नहीं है आप सब यूनिट देखना पड़े। कभी कभार ऐसा होता है कि अगर कोई छोटे स्टेशन में हैं आप तो वहाँ पर आपको रडार भी देखना पड़ सकता है, कम्युनिकेशन का भी देखना पड़ सकता है, क्योंकि वही इक्विपमेंट है वहाँ पे, है ना। डी वी आर एक ही लगा है मान लो, या फिर कम्युनिकेशन का एक लगा है और नेविट्स का भी एक लगा है, तीनों आप ही को देखने पड़ सकते हैं। शॉर्टेज है, वहाँ पर लोग भी नहीं हैं ज़्यादा और आप ही सीनियर हैं एकदम, तो आप ही को हैंडल करना पड़ेगा, है ना। तो कभी कभार ऐसा भी होता है कि <coughs> ज़रूरी नहीं है एक यूनिट मिल गई तो उसी में काम करना पड़े, ट्रांसफ़र होगा तो दूसरी जगह दूसरा काम भी करना पड़ सकता है। इसके अलावा तो ये मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क भी रहते हैं इसके साथ साथ, लिखा पढ़ी वाले, जैसे कुछ फाइल चलानी कुछ चाहिए, बैटरीज वगैरह इक्विपमेंट के, या इक्विपमेंट का कोई मॉडल चाहिए, कोई कार्ड चाहिए, तो उसके लिए हमको फाइल चलानी पड़ती है, तो वो सारे काम भी सीखना पड़ते हैं, ये एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क में आ जाता है, ठीक है। तो एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क तो अटैच रहेगा ही, इसके साथ साथ आपको ये भी करना पड़ सकता है। मेन काम आपका <coughs> ट्रैफिक चलता रहे, मतलब एयरक्राफ्ट वगैरह को कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए आपके इक्विपमेंट यूज़ करने से, बस ऐसा, ये मेन चीज़ है।
ठीक है। अलग अलग स्टेशन में जाएंगे तो अलग अलग फैसिलिटी मिलेंगी, कहीं बहुत ज़्यादा काम रहेगा कि बहुत सारे इक्विपमेंट देखने पड़ रहे हैं, कहीं बहुत कम रहेगा, एक आध दो इक्विपमेंट रहेंगे बस उसी के देखना रहेगा, मेंटेन करना रहेगा, तो दिक्कत कम रहेगी। मैं जैसे मुंबई में हूँ तो मुंबई बहुत हैवी ट्रैफिक वाला एरिया है, यहाँ थोड़ा लोड ज़्यादा रहता है, यहाँ पर इक्विपमेंट भी ज़्यादा है, तो सिर्फ एक ही यूनिट देखनी पड़ रही है हम लोग को। मैं भी कहीं और जाऊँ अगर मैं ट्रांसफ़र होगा तो वहाँ मल्टीपल यूनिट्स भी देखनी पड़ सकती है सीनियर होने पे, तो ऐसी भी स्थिति आ जाती है, ठीक है। तो ये काम काम के पॉइंट्स बता दिया मैं। अब इसमें वर्किंग आवर्स तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, शिफ्ट में भी रहती है, जनरल में भी रहता है। तो जनरली यही काम करते हैं, मेंटेन करना और सही से इक्विपमेंट चलता रहे बस, है ना। और अगर कोई फॉल्ट आया तो आपकी ज़िम्मेदारी, आपको देखना पड़ेगा। तो अगर मैं बोलूँ शॉर्ट में तो अगर आपको पढ़ने लिखने में बहुत इंटरेस्ट है ना तो आपके लिए एआई बहुत सही है, क्योंकि आपको करियर में पढ़ते ही रहना पड़ेगा, क्योंकि पढ़ पढ़ के ही आप फॉल्ट को कैसे रेक्टिफाई करना है वो सीखते हैं। क्योंकि इक्विपमेंट आप बंद करने का आपको चांस नहीं मिलेगा या फिर उसके साथ छेड़छाड़ करने का चांस नहीं मिलेगा, क्योंकि वो ऑपरेशन में रहेगा, एयरक्राफ्ट यूज़ कर रहा है कंटिन्यूसली, चौबीस घंटे इक्विपमेंट चलते रहते हैं, आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते। तो पढ़ लिख के ही आपको रेक्टिफाई करना सीखना पड़ता है, या फिर फॉल्ट आता है और अगर आपके साथ कोई सीनियर है तो सीनियर सिखा के आपको मतलब बता सकता है कि हाँ भाई ये फॉल्ट ऐसे रेक्टिफाई होता है, है ना। तो इसी वजह से क्या हो रहा है कि जो इनिशियल पोस्टिंग वगैरह है वो बड़े स्टेशन में दिए जा रहे हैं जेईस को, ताकि वो बड़े सीनियर्स के अंदर में रह के काम सीख सकें और फिर कोई छोटे स्टेशन में जाएँ तो वहाँ खुद ब खुद हैंडल कर सकें, है ना। ये मेन रीज़न है बड़े बड़े स्टेशंस में पोस्टिंग देने का। अभी बड़े स्टेशन मतलब मेट्रो से वगैरह है ज़्यादातर, है ना। और और क्या है काम का, इसके अलावा आपके वर्किंग आवर्स भी बता दिया मैं। यही काम है मोस्टली, उतना प्रेशर नहीं रहेगा, पर काम आना चाहिए आपको। जनरली रूटीन में आपको हर रोज़ काम उतना ज़्यादा नहीं रहेगा, पर अगर फॉल्ट आ गया ना तो आपकी पूरी नॉलेज काम आएगी वहाँ पे। इतना दिन से क्या पढ़ रहे थे आप, क्या सीखे हो, सब एक बार में यूज़ हो जाता है, है ना, जब फॉल्ट आता है तो। तो इसीलिए दिन ब दिन रोज़ थोड़ा ना थोड़ा मैं कुछ सीखते रहता हूँ, ताकि कोई फॉल्ट आए तो अपन भाई ऑन my own मैं ठीक कर सकूँ। इसके अलावा कैमरा वैमरा का भी वर्क है, सर्विलेंस मतलब कैमरास भी अलग अलग साइट में लगे रहते हैं कि कोई दिक्कत हो रहा हो तो एक जगह से बैठ के हम देख सकें, वो सब भी नेटवर्किंग वगैरह पार्ट आता है थोड़ा, तो उसमें मैं थोड़ा इन्वॉल्व हुआ इस बार में, तो वो भी किया है, वो भी करना पड़ता है कभी कभार। तो नेटवर्किंग बोलूँगा एक कम्युनिकेशन वाले सब्जेक्ट, एंटीना वाला सब्जेक्ट और, और ये रडार वाला, है ना, ये सारे चीज़ मोस्टली यूज़ होंगे आपके। पर यह है कि टेक्निकल चीज़ें देखते रहेंगे आप, एंटीना वेंटीना जो भी आप पढ़े हैं ना वो सबके टच में ही रहेंगे आप हमेशा। तो मोटा मोटा यही सी एन एस की बात है और काफ़ी ज़्यादा टाइम हो रहा है, तो मैं ई टी सी का तो पता नहीं है, पर पहले भी मैंने बताया है उनका काम मोस्टली एयरक्राफ्ट से इंटरेक्ट ही करना होता है या फिर कोई एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क रहेगा। सिविल और उनका मेरे को ज़्यादा जानकारी नहीं है इलेक्ट्रिकल वालों का। इलेक्ट्रिकल वाले मोस्टली सप्लाई वगैरह देखते हैं, पावर सप्लाई सही जा रही है कि नहीं सही जगह, अगर कोई दिक्कत हुआ तो उनको कॉल करके हम बुलाते हैं। सिविल वाले में ऐसा है कि कुछ काम ग्राउंड वर्क रहता है या फिर कुछ कंस्ट्रक्शन रिलेटेड रहता है, तब हम लोग उनको कॉल करते हैं, उनको बताते हैं। पर कोई ऐसा बंदा जो सिविल का ही हो, उसमें काम कर रहा हो, इलेक्ट्रिकल का ही हो, तो वो ज़्यादा अच्छे से बता पाएगा, इवन इन ए टी सी भी और भी डिटेल में आपको बता पाएगा। मैं सी एन एस का हूँ तो वही बता पा रहा हूँ मैं। एज अ जे ई अगर आप ज्वाइन करते हैं जूनियर एग्जीक्यूटिव ए आई में सी एन एस डिपार्टमेंट में गेट के थ्रू, तो आपको ये सारे डिपार्टमेंट्स मिल सकते हैं और इस टाइप का काम हो सकता है। इसके अलावा कोई अगर आपके दिलो दिमाग में कोई आता है डाउट तो आप लोग मेरे को इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, मैं बता दूंगा, है ना। तो तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर, बाय बाय।